हेलो डियर लर्नर्स, आज के इस सेशन को आप लोगों के लिए खास तौर पे मैंने तैयार किया है। काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। इससे पहले कि आगे बढ़ें, एक छोटी सी कविता मुझे याद आ रही है। नन्ही चींटी दाना ले लेकर चढ़ती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है, गिरकर चढ़ना चढ़कर गिरना उसे नहीं अखरता है, फिर भी उसकी कोशिश बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इस सकारात्मक विचार के साथ, with this positive thought, let us begin this session आप सब लोगों के लिए। ये होगा सेशन ऑन अंडरस्टैंडिंग कि यार Physics के लिए अपन क्या स्ट्रैटेजी रखें अगर तुम तैयारी कर रहे हो MHTCET 2022 की। मेरा नाम है Khushwant Fatnani. Target MHTCET 2022 आप लोगों के लिए ये कोर्स है जो Unacademy के MHTCET plus platform पर लॉन्च हो रहा है इसी महीने। अब आप लोगों के साथ डिस्कशन करने जा रहे हैं। इससे पहले कि आगे बढ़ूं, आप लोग मुझे नहीं जानते होंगे, giving you all a brief idea, I am a physics educator. I help learners prepare for JEE, NEET, उसी के साथ साथ MHTCET भी। मेरी जर्नी के अंदर छोटा सा इंसाइट है। With above 6 years of teaching experience, मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं अपने कॉलेज VIT Vellore में, 5000 बच्चों में रैंक 1 विथ, बिकॉज काफ़ी सारे एक्स्ट्रा करिकुलर्स इन सब में इन्वॉल्व रहता था, तो रैंक 1 पे रहा। IIT में एडमिशन मिला, वहाँ डायरेक्टर्स फेलोशिप मिली, तो पेरेंट्स का कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं था, पूरी तरह से फंडेड था। फिर I worked apart from IIT in HPCL, Hindustan Petroleum, as a researcher. काफ़ी सारा अलग-अलग जगहों से एक्सपीरियंस रहा, HPCL की इंटर्नशिप करी है, plus I also worked with, uh, NTU, that is Nanyang Technological University. जो कुछ भी सीखा है ना अलग-अलग जगहों से, आप लोगों के साथ शेयर करने की इच्छा से, मस्ती के साथ Physics को पढ़ने और पढ़ाने की इच्छा से यहाँ पर आप लोगों के साथ हूँ। इससे पहले कि और आगे बढ़ूं, अभी एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल ऑफर लॉन्च किया है Unacademy ने 3 दिनों के लिए, मार्च 14, 15 और 16, जहां पे आपको 20% का डिस्काउंट मिल रहा है। आप Unacademy के कोई भी अगर प्लस को, कोर्स को सब्सक्राइब करते हो, बिकॉज MHTCET की तैयारी ऑन है, हो सकता है आपको काफ़ी काम आए। मेरा कोड यूज़ कर सकते हो KF Maha in order to enroll into any of these courses and get this bumper discount of 20%. देखो, इसके पहले कि अपन कुछ भी और बात करें, अपन को इतना पता होना चाहिए ना कि यार 11th और 12th का मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। तो CET के अंदर आप देखोगे 10 marks is allotted to class 12th और बाकी के 40 mark is allotted to class 12th। Total physics को 50 मार्क का अलॉटमेंट होता है 300 मार्क्स में से। अब हम क्या देखते हैं कि हर एक क्वेश्चन पर अलॉटमेंट है 1 मार्क का, है ना, हर एक क्वेश्चन पर अलॉटमेंट 1 मार्क का है। मैं अगर इस पूरे सिस्टम को थोड़ा सा और आगे बढ़ाऊं, मैं डिस्कस करूंगा आज तुम लोगों के साथ एक बड़ी खास स्ट्रैटेजी, नाम है सैंडविच टेक्निक। सर ये क्या होता है? देखो, जब भी तुम किसी एग्जाम की तैयारी करते हो, है ना, और अपने आप को कुछ स्किल सिखाना चाहते हो, बेहतर बनाना चाहते हो, तो स्ट्रैटेजी मैंने अपने लिए ट्राई की है, बहुत काम आई है। क्या करो, किसी भी काम को शुरू करने से पहले एक सैंडविच बना लो। सैंडविच का क्या मतलब है? देखो, दो तरफ ब्रेड होती है, बीच में वेजिटेबल्स होती हैं, यहाँ भी अपन को दिख रहा है, है ना। वो जो दो ब्रेड्स है, वो ब्रेड्स होता है हमारे केस में इजी टॉपिक्स। शुरुआत इजी से करो। क्या होगा, इजी से शुरुआत करने से हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा। अगर कॉन्फिडेंस लेवल हाई है तो काम करने में मजा आएगा, तो जो चैलेंजिंग टॉपिक्स भी है ना, वो भी इजी बन जाएंगे। मैं एक आइडिया और एग्जाम्पल देता हूं, मैंने सैंडविच क्यों नाम दिया। छोटे बच्चों को अगर प्याज या टमाटर जैसी चीज़ें अच्छी नहीं लगती ना, तो प्याज और टमाटर को बीच में रख देते हैं, ऊपर से ब्रेड लगाकर बच्चे को खिलाते हैं, उसको मज़ा आने लगता है, वो प्याज टमाटर खाने का भी आदी हो जाता है। कुछ ऐसे ही हमें अपने माइंड के साथ भी करना है। इजी चीज़ें या इजी टॉपिक्स को पहले कवर करना है और उसके बाद चैलेंजिंग टॉपिक्स को। और जब टॉपिक सारे हो जाएं, एंडिंग में वापस से इजी टॉपिक्स लेने हैं। क्या होगा, जब शुरुआत और एंडिंग इजी होगा ना, तो तुम्हें लगेगा यार सिलेबस तो बहुत इजी था, बीच में थोड़ा स्ट्रगल था, कोई दिक्कत नहीं। इसे कहते हैं सैंडविच टेक्निक। ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है और आप चाहो तो नेट पे सर्च कर सकते हो। जब भी और जिस भी एग्जाम्स में शुरुआत में बच्चे के सेट में इजी क्वेश्चन होते हैं ना, बच्चा पेपर में बहुत धमाल करता है। खोजो इसके बारे में। तुम्हारे मन में एक और सवाल आएगा कि सर इजी टॉपिक्स हैं हमारे लिए कोई या चैलेंजिंग है, आइडेंटिफाई कैसे करें? देखते हैं हाँ अगले पेज पर। तो मेरे एक educator रहे हैं मेरे कॉलेज में, उनसे मैंने ये टेक्निक सीखी कि जब भी कभी तुम कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करो, ये कोशिश ज़रूर करो कि उसका कोई भी एक प्रीवियस ईयर पेपर लेकर सॉल्व कर लो। जैसे अभी तुम लोग तैयारी कर रहे हो महाराष्ट्र कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की, यानी कि MHTCET, तो क्या कर सकते हो कि एक MHTCET का पेपर लो और उसको अच्छे से सॉल्व कर लो। 2019 भी हो सकता है, 16 भी हो सकता है, वो तुम्हारी चॉइस है, राइट। एक बार जब तुमने स्कोर कर लिया तो अपने पास सारे चैप्टर्स का लिस्ट रेडी रखो, या तो प्रिंटेड फॉर्मेट में प्रिंट आउट निकाल लो या फिर उसको आप लिख लो एक रजिस्टर के पेज में, है ना। साइड में जैसा मैंने यहाँ पर टिक का ऑप्शन दिखाया हुआ है, तो साइड में हर एक चैप्टर के तुमको अपने आप को मार्क करना है इन दो कैटेगरीज में, इजी और चैलेंजिंग, ठीक है। क्यों करना है तुम रीजन समझ चुके हो, हमको सैंडविच टेक्निक लगानी है। इजी चैप्टर्स को पहले किया, चैलेंजिंग को बीच में और फिर से इजी को किया। माइंड के साथ खेलना है, है ना, स्मार्ट वर्क करना है। हार्ड वर्क तो करते ही हैं अपन, थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना है। अब देखो, कई बच्चों को शायद आइडिया ना हो, but giving you all an idea कि सिलेबस में क्या-क्या है। तो क्लास 11 से हमारे पास है motion in a plane, laws of motion, gravitation, thermal properties of matter, sound, optics, electrostatics और सेमीकंडक्टर्स। क्लास ट्वेल्थ तुमने क्योंकि इसी साल किया है तो तुम्हें पूरा आइडिया रोटेशनल डायनेमिक्स से लेकर सेमीकंडक्टर्स तक। मैंने ये सैंडविच टेक्निक की बात क्यों की?
और ऐसा क्यों कहा कि तुम पेपर के लिए अपेयर करो? देखो, जब तुम किसी भी एग्जाम के पेपर के लिए अपेयर करते हो ना, तो तुम अपने माइंड को एक छोटा सा शॉक ट्रीटमेंट देते हो। जब तक तुम पेपर लेकर बैठोगे नहीं, तब तक तुम्हारे माइंड को पता नहीं है कि उसको कंटेंट में से क्या एब्जॉर्ब करना है। अगर तुम ऐसी थियोरी पढ़ते रहोगे या ऐसे ही क्वेश्चन बैंक सॉल्व करते रहोगे, it is not going to solve the challenge जो हमारे सामने है तैयारी करने का। तो क्या करना है, पहले पेपर सॉल्व किया, अब सारे चैप्टर्स को लिस्ट कर दिया और इजी और हार्ड में या इजी और चैलेंजिंग में मार्क किया। किस हिसाब से, ये देखते हुए कि किस चैप्टर में मैंने हार्ड स्कोर किया या अच्छा स्कोर किया, किस चैप्टर में खराब स्कोर किया। ठीक है, ध्यान से देखना। तो हमारी कैटेगराइजेशन और प्रायोरिटी किस तरह से सेट हो रही है, यहां पर मैंने एक आइडिया लिया है। ये ना एक ड्राफ्ट टेबल है, मतलब, अ, गोपाल के लिए एक और तरह का मेथड हो सकता है, मतलब उसके लिए हो सकता है कि यार उसको सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स थोड़ा चैलेंजिंग लगे, हो सकता है श्याम के लिए वो इजी हो, और वाइसे वर्सा। मान लो ग्रेविटेशन को मैंने यहाँ इजी में लिखा हुआ है, हो सकता है गोपाल और श्याम के लिए ये चीज रिवर्स हो या ग्रेविटेशन इजी में ना आकर चैलेंजिंग में आए। तो हर बच्चे के लिए ये अलग-अलग हो सकता है। तो अपना इजी और हार्ड ध्यान रखो, खुद से डिसाइड करो। ये अगर समझ डेवलप हो गई ना, किसी भी एग्जाम की तैयारी तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगी। अब मैंने एक जनरल जो स्टूडेंट फीडबैक रहा है इतने समय में, है ना, और मेरा जो बच्चों से इंटरेक्शन रहा है, जो मैं उनके पोल्स के कम या ज़्यादा होने के, अ, जो फिगर्स या डेटा मेरे माइंड में बनते हैं, उसके बेसिस पे मैंने यहाँ पर कुछ चैप्टर्स को इजी, चैलेंजिंग और इजी में कैटेगराइज किया है। ध्यान रखना ये सारे चैप्टर्स नहीं है, मैंने सारे चैप्टर्स के लिए ये 11th और 12th का सिलेबस आपके लिए यहाँ लगाया है। स्क्रीन को पॉज करके अपनी कॉपी में लिख लो, ठीक है। अब जब तुमने पेपर दे दिया तो तुमने इजी और हार्ड में कैटेगराइज कर लेना है, या इसको एज अ जनरल रूल लेकर भी तुम काम कर सकते हो, लेकिन पेपर बनाना मत भूलना, ठीक है। अब देखो KTG and that is kinetic theory of gases and radiation, इससे तुम देखोगे सवाल बहुत इजी आते हैं, सिर्फ प्रोपोर्शनैलिटी बेस्ड। जैसे स्टेफान्स लॉ से एक क्वेश्चन एक्सपेक्टेड होता है, वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ से एक क्वेश्चन एक्सपेक्टेड होता है, है ना। अ, वी आर एम एस का कैलकुलेशन कि आपको बताना है कि काइनेटिक एनर्जी ऑफ गैस की क्या वैल्यू है, आर एम एस स्पीड की क्या वैल्यू है, तुमको चार वेलोसिटीज दे देगा। करंट इलेक्ट्रिसिटी में तुमको ऐसे क्वेश्चंस मिल रहे होंगे जहां पे आपसे पूछ लिया जाएगा यार पोटेंशियोमीटर के ऊपर कोई सवाल, या तो पोटेंशियल ग्रेडियंट पूछ लिया, है ना, इस तरह के क्वेश्चंस। पोटेंशियोमीटर पे सवाल पूछ लिए। मैंने केटीजी में आपको बताया वी आर एम एस के ऊपर आपको सवाल आ सकते हैं, मैं एक आइडिया दे रहा हूं थोड़ा सा, ठीक है। वैसे ही ग्रेविटेशन में तुम देखोगे हर साल तुमको कोई ना कोई सवाल मिलेगा। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है मुझे क्लास इलेवेंथ की जब अपन बात करते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स भी सबसे तुमको one of the lengthiest chapter मिलेगा, और ऑप्टिक्स भी। इलेक्ट्रिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को मैंने इजी में इसलिए रखा है क्योंकि तुम देखोगे ऑलमोस्ट हर साल डाइइलेक्ट्रिक्स में इसमें क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कैपेसिटर्स पे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगर इसको मास्टर कर लिया यार, अपना एक बहुत बड़ा कैटेगरी ऑफ मार्क्स अपन ने मान लिया यार अपना ही है। ऑसिलेशंस में भी तुम देखोगे सिंपल सिंपल लॉजिक पे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स में बच्चों के लिए पता है क्या चैलेंज लगता है, मैं बता रहा हूं तुमको। तुमको लग रहा होगा हार्मोनिक्स याद आ रहा है, जो स्ट्रिंग्स में अगर वेव्स प्रोड्यूस होती हैं स्टैंडिंग वेव्स, तो फर्स्ट हार्मोनिक्स, सेकंड, थर्ड, और कई बार ऐसा होता है कि फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ, सेवेंथ, है ना, उस तरह के questions, organ pipe based questions, वहां पे बच्चे थोड़ा सा चैलेंजिंग फील करते हैं, इसलिए मैंने इसको चैलेंजिंग साइड दिया है। इसमें वाई डी एस ई और डिफ्रैक्शन पर तुमको बहुत क्वेश्चंस मिलेंगे, एक नहीं ऑलमोस्ट हर साल। ऐसा हो नहीं सकता कि पेपर बनाए और उसमें वाई डी एस ई और डिफ्रैक्शन से क्वेश्चन नहीं आए हैं। तो वेव ऑप्टिक्स से ये दो topics again important part form करते हैं। तुम देखोगे रोटेशनल डायनेमिक्स में मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक ऐसा टॉपिक है ऑलमोस्ट हर साल क्वेश्चन मिलने हैं। ऐसे ही जो तीन इक्वेशंस है, omega is equal to omega naught plus alpha T, और फिर तुम्हारे पास और दो equations, theta is equal to तुमको याद होगा omega naught T plus half alpha T square and so on, ठीक है। उसके ऊपर कई सारे सवाल बनते हैं, राइट। तुमको कई बार क्वेश्चंस होते हैं जहां पर रेडियंस पर सेकेंड में कन्वर्ट करना होता है, तुमको दिया जाता है आरपीएम में स्पीड और तुमको रेडियंस पर सेकेंड में कन्वर्जन, उस तरह के सवाल। मैग्नेटिक फील्ड को फिर से दिया है क्योंकि इसमें फॉर्मूला काफी ज्यादा है, लेकिन अगर इसके फॉर्मूला हमको थरो है तुम्हारा ये पूरा यूनिट बहुत अच्छे से निकल रहा है। ऑप्टिक्स थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है, लेकिन इससे इजी सवाल आते हैं। मैंने इसको चैलेंजिंग में इसलिए रखा है क्योंकि थोड़ा लेंदी है बस, ठीक है। सवाल तुमको इससे इजी मिलेंगे हर साल में। अब देखो ऐसे ही तुमको ये पूरा चैप्टर एसी सर्किट भी पूरी तरह से फॉर्मूला बेस्ड मिलेगा। कॉन्सेप्ट हैं लेकिन फॉर्मूलाज काफी ज्यादा हैं। ऐसे ही डुअल नेचर में तुमको हर साल एक क्वेश्चन मिल सकता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे, है ना, और दूसरा मिल सकता है डी ब्रॉगली वेवलेंथ पे। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे जैसे क्वेश्चंस जहां पे तुमको पूछ लिया थ्रेशोल्ड वेवलेंथ बताओ या फिर वर्क फंक्शन का कैलकुलेशन करो, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एटम्स एंड न्यूक्लियाई में तुमको याद होगा जहां पे इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करता है एक हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में, तो जो फोटॉन रिलीज होता है उसकी एनर्जी, हाँ, उसके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं, यानी कि बोर की थर्ड थियरी या थर्ड पोस्टुलेट बोर की थियरी का। सेमीकंडक्टर में तुम देखोगे जो सवाल बनते हैं ना वो अल्फा और बीटा पर बनते हैं। अल्फा बीटा का रिलेशन ट्रांजिस्टर में जो आता है, करंट एम्प्लीफिकेशन फैक्टर, काफी अच्छे सवाल बनते हैं और रिपीट होते हैं ऑलमोस्ट हर साल में इस वाले कॉन्सेप्ट पे सवाल, ठीक है। मैग्नेटिक मटेरियल्स बहुत छोटा चैप्टर है, one of the smallest chapter तुम्हारे सिलेबस क्योंकि रिड्यूस हो गया, बहुत ही छोटा और बहुत ही आसान चैप्टर है। अगेन इस पर सवाल बनते हैं, खासकर तुमको याद होगा मैग्नेटिक मोमेंटम है ना ऑफ, uh, एन इलेक्ट्रॉन क्या होता है, कैसे निकालोगे, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी बनाता है, बोर मैग्नेटॉन के ऊपर सवाल आते हैं। तो मैंने तुम लोग को ना एक आइडिया देने की कोशिश किया कि खुद के लिए एक इजी और हार्ड का पैमाना बनाओ बाय अपीयरिंग द पेपर, ठीक है। अब Unacademy पर जो हमारे कोर्सेज आ रहे हैं इस महीने के, यानी कि मार्च अप्रैल मई में, राइट, उन कोर्सेज को अगर तुम फॉर एग्जाम्पल अटेंड करते हो तो तुम देखोगे इसी स्ट्रैटेजी से बार बार मैं बच्चों को रिकमेंड करता हूँ कि यार अपनी तैयारी रखो। जिसमें मेरी स्ट्रैटेजी क्या होती है, मैं बच्चों के साथ फॉर्मूलाज डिस्कस करता हूँ इंपॉर्टेंट, ठीक है, कोशिश करता हूँ कि उन लोगों के साथ पीवाईक्यू सॉल्व करूँ। ये ना, ये तुम्हारी जर्नी हो जाती है। मतलब यार एक बार बच्चे ने मेरे साथ क्लास में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लिया ना, तो उसका मन यार खुश हो जाता है कि यार देखो मुझसे सीईटी के सवाल लग रहे हैं, यार मुझसे जेई और नीट के भी सवाल लग रहे हैं क्लास के अंदर जो खुशवंत सर करा रहे हैं। अब मुझे करना इतना है कि घर पे अपना होमवर्क करना है, that is question bank solve किए। तुम पूछ सकते हो कि सर कौन सी बुक ले। मेरे हिसाब से एक किताब टारगेट बहुत बढ़िया किताब लगती है मुझे, if you can use this one. ऐसे ही अरिहंत पब्लिकेशन की किताब भी मुझे काफ़ी सही ऑथर लगता है, मतलब काफ़ी सही पब्लिकेशंस हैं और बच्चे काफ़ी वाइडली यूज़ करते हैं। महाराष्ट्र में टारगेट बहुत चलता है तो you can go for Target से प्रैक्टिस, लेकिन अरिहंत को नज़रअंदाज मत करना। और एक बार जब तुमने क्लास में प्रैक्टिस कर ली मेरे साथ, चैप्टर वाइज क्वेश्चंस लगा लिए, ठीक है, पीवाईक्यूज को सॉल्व किया, तो आखिरी तुम्हारा एंड गेम यही होना चाहिए कि ईयर वाइज पीवाईक्यू को बनाना है। ईयर वाइज मतलब अभी जैसे 2022 है, 2022, तो तुम लगाओगे 2021 से, 2019 से, ऐसे पिछले सालों के सारे पेपर एक एक करके फुल लेंथ में बैठ के सॉल्व करोगे। मतलब तुम अपने लिए टारगेट बना लो कि हर हफ्ते में मुझे दो पेपर लगाने ही हैं। अब ना किसी लास्ट डेट का वेट मत करना कि यार मेरा जब पूरा सिलेबस हो जाएगा ना तब मैं ईयर वाइज लगाने की कोशिश करूंगा ना, that is where students do a mistake, गलत। रादर क्या करो, तुमको पता है ना कि यार मेरे को एग्जाम देना है दो महीने में, ढाई महीने में, तुम्हारी कोशिश होनी चाहिए कि मैं लगातार हर हफ्ते कम से कम एक, ज़्यादा से ज़्यादा दो पेपर सॉल्व करूं। मान लो एक वेंसडे बना लिया, एक सैटरडे बना लिया, इस तरह से करते चले गए। एक आइडिया दे रहा हूं, अगेन ये तुम डिसाइड कर सकते हो जो तुम्हारे लिए बेस्ट है। मेरी बात क्लियर है ना? मैं समराइज करता हूँ। क्लास के अंदर हम लोग फॉर्मूलाज देखेंगे, तुमको ये फॉर्मूला शीट काफ़ी अच्छी टारगेट में भी मिल जाएगी, ठीक है। अपन ने फॉर्मूलाज देखे, क्लास में मेरे साथ तुमने सवाल लगाए तो कॉन्फिडेंस बढ़ा, घर पे प्रैक्टिस की, क्वेश्चन बैंक की और चैप्टर वाइज पीवाईक्यू की, और हर हफ्ते दो बार अपन लोग पीवाईक्यू सॉल्व कर दे गए। लेकिन इसमें ना फीडबैक लूप बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या मीनिंग है इसका? जिन क्वेश्चंस में तुमने गलती की, देखो वो कौन से चैप्टर से हैं, हाँ, उस चैप्टर के उस पर्टिकुलर टॉपिक को अपन ने दोबारा पढ़ लेना है। मतलब जो जो गलतियां जहां जहां हो रही है उसको मार्क करोगे हर एक पेपर देने के बाद। तो पेपर एनालिसिस में समय देना सबसे इंपॉर्टेंट है। पता है अधिकतर बच्चे क्या करते हैं? अधिकतर बच्चे तो पेपर ही नहीं देते हैं, ये सोच के कि मार्क्स कमाएंगे, वहीं पे पहला क्राउड निकल गया। दूसरा, एक बार जो बच्चे पेपर देते हैं वो उसका एनालिसिस नहीं करते हैं, दूसरा बड़ा क्राउड निकल गया। सिर्फ 20% बच्चे होते हैं जो पेपर भी देते हैं, एनालिसिस भी करते हैं, और एनालिसिस के बाद उन टॉपिक्स को दोबारा पढ़ने वाले और कम बच्चे होते हैं। तो पहले के लगभग 15 से 10% बच्चे इस लूप को फॉलो कर पाते हैं। अगर तुम उन बच्चों में से हो गो फॉर इट. चुनाव करो आज। क्या तुम उन बच्चों में से हो जो इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर सकता है, मेहनत कर सकता है? Then go for it. कोई सवाल, कोई क्वेरी हो, आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हो या Unacademy पर just go and type Khushwant Fatnani और आपको वहां पर काफ़ी कुछ आइडियाज़ मिल जाएंगे, राइट। मेरे टेलीग्राम के चैनल को तुम लिख सकते हो अपने पास, it is T dot M E Khushwant Fatnani H S C. Just go and type on Google, आपको ये आराम से मिल जाएगा, राइट। साथ ही साथ आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते हो ना, तो इस पे पिंड सेक्शंस में, यानी कि पिंड कमेंट्स में, जैसे मैंने यहाँ ओपन किया है, तो आपको यहाँ पर ऊपर जैसे ही साइड में पिंड कमेंट्स पर ओपन करोगे ना, तो यहाँ पर मैंने सारे कोर्सेज का लिंक डाला हुआ है, है ना। You can just scroll up and down, तुमको मिल जाएगा। तो देखो यहाँ मैंने लिखा है update MHTCET physics. You can use this link to connect with me, जो मेरी क्लासेस में, जो कि इसी महीने ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट से शुरू हो रही हैं, ठीक है। लिंक है, इस पे जाके एनरोल कर लेना इन एडवांस, ताकि you will be able to get the maximum advantage out of these classes, right. तो आई होप सब लोग खूब अच्छे से इंजॉय कर रहे हैं, अ, Physics को, और आप लोगों का Physics का पेपर हो चुका है, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पेपर्स हो चुके हैं। बस मेहनत करते जाओ, अपने आप पे पूरा विश्वास रखो। मिलते हैं Unacademy के कोर्स में। जैसा कि मैंने तुम्हें बताया, just letting you all know once again, Unacademy पर इस वक्त एक बम्पर ऑफर चल रहा है जिसमें 10% के बजाय 20% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है। You can use my code K F Maha, Khushwant Fatnani Maharashtra, to avail this service, ठीक है, या 20% का डिस्काउंट ऑन योर प्लस का Subscription. काफ़ी बच्चों ने पूछा था, तो लेटिंग यू ऑल नो कि सर कोर्सेज कब से चालू हो रहे हैं, etcetera etcetera. So this was a quick insight into all of this. I hope सब लोगों के लिए सेशन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा। मेहनत करते रहो, I am there for you all, ठीक है। और ऑफकोर्स मैं तो हूँ, प्लस गॉड भी है, है ना। तो कीप डूइंग इट, आगे बढ़ते रहो, परसिस्टेंट रहना, ठीक है। So this is your educator Khushwant Fatnani signing off. आज के इस सेशन से फिर मिलेंगे और कुछ अच्छे PYQs के साथ, कुछ अच्छी इंफॉर्मेटिव सीखने लायक बातों के साथ। तब तक के लिए आप सब लोगों को बहुत बहुत नमस्कार।